जय हिंद स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत में बाघों की आबादी पर। तो 6.1 प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि दर के साथ इस समय उनतालीस होने का अनुमान है। गत वर्ष क्या हुआ था, प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने इकतीस सौ सड़सठ थ्री वन सिक्स सेवन की घोषणा करी थी कि इतने बाघ भारत में मौजूद हैं। तो उत्तरा और ये जो घोषणा करी थी उन्होंने मैसूर में करी थी। इस समय उत्तराखंड के रामनगर में, कहाँ पर? उत्तराखंड के रामनगर में ये घोषणा करी पर्यावरण मंत्री, जो पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री हैं, कौन है? अश्विनी कुमार, ठीक है। उन्होंने एक रिपोर्ट जारी करी और उसके अनुसार इन्होंने भी बताया कि छह दशमलव एक प्रतिशत की दर से ये आबादी बढ़ी है और इस समय भारत में पूरे विश्व का पचहत्तर परसेंट बाघ मौजूद है, ठीक है। पचास वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट tiger लॉन्च हुआ था, 2023 में पचास वर्ष पूरे हो चुके हैं। तो इस समय अगर संख्या के हिसाब से देखें तो सबसे ज्यादा बाघ कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश में है और tiger स्टेट का जो दर्जा है वो कायम रखा है इसने। किस राज्य में है तो ये भी देख लेते हैं। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा सात सौ पचासी, कर्नाटक में पाँच सौ तिरसठ, उत्तराखंड में पाँच सौ साठ और महाराष्ट्र में चार सौ चौवालीस। ये कुल बाघों की संख्या है। कुल अट्ठारह राज्य हैं जिनमें बाघ पाए जाते हैं, उनमें से आठ राज्यों में अस्सी परसेंट बाघ, लगभग अट्ठाईस सौ पचासी बाघ पाए जाते हैं। अरुणाचल में संख्या है नौ और झारखंड में संख्या एक। मिजोरम और नागालैंड में अभी कोई भी tiger नहीं पाया गया है इस वर्ष। कार्बेट रिजर्व की बात कर लेते हैं तो सबसे ज्यादा 260 भाग उत्तराखंड के tiger reserve में पाए जाते हैं, जो कार्बेट रिजर्व है। उसके बाद बांदीपुर में डेढ़ सौ, नागरहोल में एक सौ इकतालीस, बांधवगढ़ में एक सौ पैंतीस, दुधवा में एक सौ पैंतीस, मधुमलाई में एक सौ चौदह, कान्हा में एक सौ पाँच, काजीरंगा में एक सौ चार, सुंदरवन में सौ, ताडोबा में सत्तानवे, सत्यमंगलम में पचासी और पेंच में सतहत्तर बाघ मिले हैं। याद रखिएगा 2018 में जनगणना हुई थी बाघों की, उसके बाद 2022 में, यानी कि जो एनटीसीए है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, वो हर चार वर्ष में ये बाघ गणना करता है। Thank you.